दोस्तों, कई दशकों से नेवाडा के रेगिस्तान के बीच स्थित area fifty one air force facility दुनिया भर में कई कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज और रहस्यमय यूएफओस को देखे जाने के कारण हमेशा चर्चा का विषय बना हुआ है। area 51 अमेरिका का बहुत ही हाईली सिक्योर्ड एयरबेस है, जहां बहुत ही एडवांस एयरक्राफ्ट को टेस्ट किया जाता है। लेकिन दोस्तों, कई लोगों का ये भी मानना है कि area 51 में सिर्फ एडवांस एयरक्राफ्ट को टेस्ट नहीं किया जाता, बल्कि वहां Aliens और यूएफओस के अस्तित्व को भी छुपाया हुआ है। लेकिन अमेरिकी गवर्नमेंट ने Aliens और यूएफओ से जुड़ी किसी भी बात को हमेशा नकारती हुई आ रही है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो वहां काम कर चुके हैं और उनका दावा है कि वहां एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल टेक्नोलॉजी पर काम होता है और उनका ये भी कहना है कि वहां Aliens भी मौजूद हैं जिन पर कई एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं। area 51 के इन सभी रहस्यों और दावों को समझने के लिए हमें पहले ये समझना होगा कि area 51 की शुरुआत कैसे हुई थी, आखिर area 51 ही क्यों इतना सिक्योर्ड किया हुआ है और क्या है आखिर area 51 की सच्चाई। वेल, आज के वीडियो में हम area 51 से जुड़ी कई कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज को अच्छे से जानेंगे। तो मेरा नाम है गौरव, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, अगर हम area 51 की शुरुआती एग्जिस्टेंस के बारे में बात करें तो इस जगह का नाम पहले area 51 नहीं बल्कि Nevada test and training range था। कहा जाता है कि इस जगह पहले न्यूक्लियर वेपन्स को टेस्ट किया जाता था। उस समय area 51 इतना हाईली सिक्योर्ड बेस नहीं था, लेकिन एक हादसे ने इन सभी चीजों की शुरुआत कर दी थी जब दो जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को न्यू मैक्सिको के रॉसवेल डेजर्ट में एक यूएफओ यानी अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट क्रैश होकर गिरा था, जिसमें वहां के कई लोकल सिविलियंस का कहना था कि उस यूएफओ में कई एलियन मौजूद थे। और ये खबर धीरे धीरे दुनिया भर में आग की तरह फैलनी शुरू हो गई थी। और जैसे जैसे उस समय की मीडिया ने यूएफओ से जुड़े सबूत ढूंढने शुरू कर दिए तो अमेरिकी गवर्नमेंट ने area 51 को एक रिस्ट्रिक्टेड जोन बना दिया था ताकि इस दुर्घटना से जुड़ी कोई भी सबूत बाहर ना जा सके। यहाँ की रिस्ट्रिक्शन इतनी अधिक थी कि यहाँ अगर कोई भी इंसान बाहर से आने की कोशिश करेगा तो उसे वहीं मार दिया जाएगा। और area 51 में हर तरफ तीन सौ साठ डिग्री सी सी टी वी कैमरास मौजूद हैं ताकि कहीं से भी किसी भी प्रकार की घुसपैठ ना हो सके। और तो और यहाँ ड्रोन्स का भी इस्तेमाल करने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई हुई है। मतलब इन सभी रिस्ट्रिक्शंस का एक ही रीजन हो सकता है कि area 51 में कुछ तो ऐसी रहस्यमय गतिविधि हो रही है जिसे अमेरिका नहीं चाहता कि वो पूरी दुनिया के सामने आए। और अमेरिका ने पूरी दुनिया को भनक तक नहीं लगने दी कि वहां आखिर असल में होता क्या है। अमेरिकी गवर्नमेंट आज भी area 51 को यूएस एयरफोर्स की ओपन ट्रेनिंग रेंज बताते आए हैं, जहां अलग अलग तरह के एडवांस एयरक्राफ्ट को बनाया जाता है, जैसे F one one seven Nighthawk, S R seven one Blackbird, U two Dragon Lady और सोवियत मिग इक्कीस। दोस्तों, ओसामा बिन लादेन के समय जो एबटाबाद में ब्लैक हॉक स्टील्थ हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया गया था वो भी area 51 में ही बनाया गया था। area 51 के इन सभी एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टर्स को कैसे बनाया गया और इनकी क्या खासियत थी, इस बारे में हम किसी और वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों, कई लोगों ने area 51 से जुड़े ऐसे भी दावे किए थे जिसमें उन्होंने बताया था कि वे area 51 में पहले काम कर चुके हैं, जिसमें से एक इंसिडेंट को ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में रिकॉर्ड किया गया था। ये एक रेडियो शो था जिसका नाम था कॉस्ट टू कॉस्ट ए एम। इस शो की थीम थी Former employees of Area fifty-one invited to call in. मतलब इस शो में area 51 में काम कर चुके कोई भी एम्प्लॉयज कॉल करके हमसे अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं। सबको लगा कि ये एक आम शो के जैसे होगा, लेकिन इस शो में जब बात हुई area 51 के एक Former Employees से, तो उस कन्वर्सेशन ने सभी को वहां शॉक कर दिया था। आखिर क्या बात हुई थी उस कन्वर्सेशन में, आप भी सुने।
Line, you're on the air. Hello.
Hello, Art.
Yes.
Hi. Um, I, I, I don't have a whole lot of uh, time. Um,
Well, look, let's begin by finding out whether you're using this line properly or not.
yeah. Uh, Area, Area fifty-one. Um,
Yeah, that's right. Were you an employee or are you now?
I, a former employee. Um, I, I, I was let go on a medical discharge about a week ago, and, and <laughs> I, I've kind of been running a, across the country.
Former employee.
Um, oh man, I don't know where to start. They're, uh, they're, they're gonna, um, they'll triangulate on this position really, really soon. Um,
So you can't spend a lot of time on the phone. So give us t- something quick.
okay. Um, um, okay. What, what we're thinking of as, as aliens are they're, uh, they're, they're extra dimensional beings that an earlier precursor of the, um, space program made contact with. Uh, they, they are not what they claim to be. Uh, they have infiltrated a lot of, uh, uh, a, a lot of aspects of, of, of the military establishment, particularly the Area fifty-one. Uh, the, the disasters that are coming, they, the, the military, I'm sorry, the, the government knows about them, and there's a lot of safe areas in this world that they could begin moving the population to now, Art.
But they're not doing, they're not doing anything at the
They are not, they want the major population centers wiped out so that the, the few that are left will be more easily controllable.
discharge.
Uh, I, I started getting
तो दोस्तों, जैसा आप सभी ने सुना कि किस तरह घबराई हुई हालत में ये शख्स बात कर रहा था, और सबसे चौंका देने वाली बात इस ऑडियो में थी एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल बीइंग्स होने की बात। कुछ बातें ऐसी भी हुई थी जो इस ऑडियो में नहीं थी, वो मैं आप सभी के साथ शेयर कर देता हूँ। दोस्तों, area 51 के जिस Former Employee ने कॉल किया था वो असल में area 51 से मेडिकली डिस्चार्ज हुआ था और area 51 की अथॉरिटीज से वह बचते बचाते हुए देश में अलग अलग जगहों में छुप रहा था। उस रेडियो कॉल में इस शख्स ने कई और बातें भी बताई थी, जैसे भविष्य में आने वाली कई प्राकृतिक आपदाएं जिसके बारे में यू एस गवर्नमेंट को पहले से ही पता है, लेकिन वो पूरी दुनिया से ये बात छुपा रहे हैं। और हैरान करने वाली बात एक और थी कि नासा भी इन एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल बीइंग्स के कांटेक्ट में आ चुकी है, लेकिन नेटवर्क सैटेलाइट के सिग्नल की खराबी के कारण ये कॉल डिस्कनेक्ट हो गई थी और जब दोबारा उस शख्स को कॉल लगाने की कोशिश की गई तो कॉल दोबारा कनेक्ट नहीं हो पाई और इस इंसिडेंट के बाद इस शख्स का कोई पता नहीं लग पाया। और इस इंसिडेंट के बाद दो लोग और सामने आए जिन्होंने area 51 के कई राजों से पर्दा उठाया, जिसमें पहले शख्स थे bob lazar, जिनका दावा था कि वे पहले area 51 में काम करते थे और जिस डिपार्टमेंट में वो काम करते थे उसका नाम था एस फोर। इस डिपार्टमेंट में एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल टेक्नोलॉजी से बने यू एफ ओस को स्टडी किया जाता था और लेजार का मानना था कि उन्होंने कई एलियन यू एफ ओस का परीक्षण किया था, जिसमें उन्होंने बताया कि ये U F Os anti matter reactor से ऑपरेट होते हैं, जिसमें एलिमेंट पंद्रह का इस्तेमाल होता है जो एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। लेकिन ताज्जुब की बात तो ये है कि इस एलिमेंट को पहली बार दो हज़ार तीन में बनाया गया था, लेकिन लेजार पहले से ही इस एलिमेंट के बारे में जानता था। लेजार ने यह भी दावा किया कि उन्होंने यू एस गवर्नमेंट के कई ब्रीफिंग डॉक्यूमेंट्स के बारे में पढ़ा था, जिसमें Aliens और इंसानों का इन्वॉल्वमेंट दस हज़ार सालों से बना हुआ है। और दोस्तों, bob lazar के ऊपर भी एक फेमस documentary भी बनी हुई है जो नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल है। अगर आप और डिटेल में bob lazar के दावों को जानना चाहते हैं तो आप ये documentary देख सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं दूसरे शख्स की, जिसका नाम था boyd bushman, जो area 51 में एक सीनियर साइंटिस्ट थे और दो हज़ार चौदह में उन्होंने इस बात से पर्दा उठाया और बताया कि यू एफ ओस और Aliens दोनों का वजूद है और उन्होंने area 51 में अट्ठारह Aliens के होने का दावा किया था, जिसमें उन्होंने Aliens और यू एफ ओ से जुड़ी कई इमेजेस को दुनिया के सामने रखा था। उनका कहना था कि ये Aliens की उम्र करीब दो सौ साल की थी और वे बात करने के लिए हमेशा टेलीपैथी का इस्तेमाल करते थे, मतलब एक थॉट को जानने के लिए उन्हें बात करने की भी जरूरत नहीं पड़ती थी। और उनका कहना था कि ये Aliens चालीस लाइट ईयर दूर क्विंटोनिया नाम के प्लेनेट से आए थे। बुशमैन के आखिरी इंटरव्यू के बाद यू एस के कनेडियन रीजन में स्थित क्वेबेक से कई लोगों ने कहा कि बुशमैन ने जो एलियन की तस्वीरें दिखाई थी वो असल में एक एलियन डॉल थी। लेकिन कई लोगों ने बुशमैन के समर्थन में कहा कि ये डॉल उनके Aliens की फोटो दिखाने के बाद सेम टू सेम बनाई गई थी। अब इस बात में कितनी सच्चाई थी इसका कोई भी पक्के तौर पर प्रूफ नहीं है। इन सभी इंसिडेंट्स को देखने और पढ़ने के बाद इस बात से इनकार करना मुश्किल है कि Aliens का वजूद नहीं है। आखिर कुछ तो इन सभी ने area 51 में ऐसा देखा होगा जिसके दम पे ये सभी दावे कर रहे थे, लेकिन कोई भी पुख्ता सबूत ना मिल पाने के कारण इन सभी दावों को वे यू एस गवर्नमेंट के सामने साबित नहीं कर पाए थे। और हैरानी की बात यू एस गवर्नमेंट की ये भी थी कि खुद गवर्नमेंट ने नाइनटीन नाइंटी सिक्स में नेवाडा हाईवे तीन सौ पचहत्तर का नाम बदलकर एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल हाईवे रख दिया था। इसके बाद दुनिया भर में लोगों के अंदर area 51 में जाने की उत्सुकता बढ़ने लगी थी और area 51 में जाने की क्यूरियोसिटी में एक शख्स ने दो हज़ार उन्नीस में फेसबुक पर एक इवेंट क्रिएट कर दिया था जिसमें बीस लाख लोगों ने area 51 में रेड करने के लिए अपना इंटरेस्ट दिखाया था। इससे जुड़ी वीडियो आपको आई बटन पर मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में भी। तो दोस्तों area 51 के एपिसोड में आज के लिए इतना ही। अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए bhramaand tv को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.